युवाओं में लोकप्रिय स्वामी विवेकानंद की आज 4 जुलाई 2022 को पुण्यतिथि है। इस दिवस पर कांग्रेस की महिला आयोग की राष्ट्रीय अध्यक्ष नेट्टा डिसूज़ा ने कांग्रेस की महिला कार्यकर्ताओं के साथ मिलकर वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के आवास पर प्रदर्शन किया। महिला कार्यकर्ताओं ने बढ़ती जीएसटी और बढ़ती महंगाई के विरोध में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के आवास पर प्रदर्शन किया और साथ ही सरकार विरोधी नारे भी लगाए। उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा कि वे जनता हित और देश हित में काम करती रहेंगी, चाहे सरकार कितनी भी बार गिरफ्तारी करे। आपको बता दें कि इस प्रदर्शन के दौरान दिल्ली पुलिस ने सैकड़ों महिला कार्यकर्ताओं को गिरफ्तार कर लिया है। आइए जानते हैं कि इस बारे में कांग्रेस की महिला आयोग की राष्ट्रीय अध्यक्ष नेट्टा डिसूज़ा का क्या कहना है।
मैम आज निर्मला सीतारमन जी के यहाँ प्रदर्शन हुआ था, किस चीज़ को लेकर के प्रदर्शन था?
देखिए, आज स्वामी विवेकानंद जी का, पूज्य स्वामी विवेकानंद जी का पुण्यतिथि है। स्वामी विवेकानंद जी ने कहा, उठो, जागो और तब तक संघर्ष करो जब तक आपका जो लक्ष्य है वो आपको हासिल नहीं हो। आज के दौर में महिलाओं के हित में, देश के गरीबों के हित में, देश की आम जनता के हित में ये है कि ये जो गूंगी बहरी सरकार है, खास करके क्योंकि निर्मला सीतारमन जी खुद वित्त मंत्री हैं, खुद महिला भी है, तो वो महिला की दुख दर्द समझती होगी, ये हमें अपेक्षा है उनसे। उनसे ये निवेदन है कि कृपया करके जल्द से जल्द ये जो जीएसटी जो आम चीज़ों पे जो महिलाएँ के जो जब जैसे कि दही हो गया, दूध हो गया, पनीर हो गया, दाल चावल, अगर इन चीज़ों पे, हर उस टेट्रा पैक चीज़ पे जो आजकल क्योंकि बहुत सारे मध्यम वर्ग के लोग हैं तो छोटे-छोटे डब्बे खरीदते हैं, बल्क में तो खरीद नहीं सकते हैं क्योंकि जब हर महीने उनको उनका तनख्वाह मिलता है तो वो उतना ही खरीदते हैं जो वो उस महीने में वो यूज़ कर सके। तो अगर इन पे जीएसटी लगाया जाता है तो उनका बजट जो है पूरे घर का बिगड़ जाता है। ये भी सच्चाई है कि कोरोना के बाद पहले नोटबंदी, फिर कोरोना के बाद जो है जो लोगों का आमदनी कम हुआ और खर्चे बढ़ गए हैं और उन खर्चों पे जीएसटी और मार रही है महिलाओं के बजट को।
मैम जिस तरह से देखा गया कि पहले जो एक गरीब तबके का परिवार है दो हज़ार रुपये पूरा महीने का राशन लाता था, लेकिन अब कहा जाता है कि तीन से चार हज़ार रुपये उसको खर्च करना पड़ रहा है। अगर सरकार और या चीज़ें आपके मतलब नहीं मानी जाती है तो इसके अलावा आपका अगला कदम क्या होगा?
देखिए, हम सरकार को जगाने का काम बार-बार करेंगे। हो सकता है सरकार हमें हिरासत में ले, हो सकता है सरकार गलत-गलत धाराएं डाले, पर हम तो जनता के हित में और लोगों के हित में, देश हित में आवाज़ उठाते रहेंगे।